तो दोस्तों, आज हमारे प्लांट में एक दिक्कत आ रही है। तो प्लांट में जो है वो मिक्सचर में जो मटेरियल मिक्स होता है उसमें पानी ज़्यादा पहुंच रहा है। तो उसमें कैलिब्रेशन के हिसाब से पानी एकदम क्वांटिटी सही जाती है, लेकिन फिर भी मटेरियल ज़्यादा लूज़ हो रहा है। तो उसको हमें प्लांट पर जाकर देखना पड़ेगा कि क्या दिक्कत है। तो उसमें ज़्यादा कुछ ऐसा होता नहीं है दोस्तों, एक पानी का टैंक होता है, ये पाइप जो गया हुआ है ये मोटर से आया हुआ है और मोटर पानी पहुंचाता है इसके टैंक में। तो टैंक में ये यहाँ से आप पाइप को देख सकते हैं, ऊपर से पानी ऐसे डाल देता है। और ये टैंक जब इसमें ये सारा का सारा सिस्टम ऑटोमेटिक फीड रहता है, रेशियो के हिसाब से जितना पानी इसमें आना है उतना वेट होने के बाद में तो लोड सेल पैनल को सिग्नल देता है और मोटर बंद हो जाता है। तो ऊपर से आप ये देख सकते हैं कि लोड सेल कहाँ पे है। तो ये तो सीमेंट और फ्लैश के यहाँ पे कन्वेयर आए हुए हैं और इसके जस्ट आगे आप देखेंगे तो ये पाइप जो गया हुआ है पानी का, ये आपको दिखाई दे जाएगा। वहाँ पे ये टैंक लगा हुआ है इसके आगे की तरफ और ये लोड सेल जो आपको दिखाई दे रहा है, इस लोड सेल में वो लटका हुआ रहता है। यहाँ पे पानी का वेट होता है और जितना पानी इसको चाहिए उतना पानी लेने के बाद में यहाँ से सिग्नल जाता है पैनल में और वो मोटर को बंद कर देता है। और पानी को भेजने का काम जो है वो भी वहाँ पे वो एयर प्रेशर का होता है। तो यहाँ से वाटर डोजिंग जब ऑन होता है तो आप इसका प्रोसेस समझे कि ये कंप्रेसर है और कंप्रेसर से एयर का प्रेशर बन के जाता है, वहाँ पे उसका प्रेशर इक्विपमेंट लगा हुआ है butterfly Valve में। तो यहाँ पे ये butterfly Valve है, तो पानी को डिस्चार्ज करने के लिए यानी छोड़ने के लिए यही काम करती है और इसको खोलने के लिए और बंद करने के लिए काम करता है इसका प्रेशर इक्विपमेंट। तो यहाँ पे इसको जो है ना पानी जो मिक्सर में देना होता है वो इस butterfly Valve के थ्रू ही जाता है। तो हमें जो प्रॉब्लम आएगी वो इसी से आएगी, क्योंकि इसमें और कोई ऐसा इक्विपमेंट नहीं लगा रहता है। तो हमें ये butterfly Valve खोल के देखना है कि इसमें क्या कमी है, कि पानी ज़रूरत से ज़्यादा जा रहा है, तो उसमें देखना पड़ेगा, क्योंकि वेट तो बिल्कुल एकदम सही होता है, तो उसके हिसाब से इसके जो सिस्टम है उसमें कोई कमी नहीं है। तो यहाँ पे हमें इसको खोल के देखना पड़ेगा। तो अभी आप ये देख सकते हैं कि ये एक तरफ से थोड़ी खुली हुई है और ये फंसी हुई है। तो जब तक वो पानी का वेट उसमें काउंट होता है तब तक कुछ पानी मिक्सचर में जा चुका होता है। तो ये गेट इसका पूरा एकदम कंप्लीट बंद नहीं है, इसमें थोड़ा गैप हो गया है। यहाँ पे ये रबड़ किसी तरह से ऐसे फूल गई है जो इसको बंद नहीं होने दे रही है, तो इसमें कुछ ना कुछ ये प्रॉब्लम आई है। तो हमने इसमें ये डिसीजन लिया है कि इसकी butterfly Valve को अभी हम नई परचेज करके और इसमें नई चेंज करेंगे और इसको बाद में रिपेयर करेंगे। तो butterfly Valve हमने मंगा ली है और हम खुद लेने गए थे, तो जहाँ से ये मिली है उसका एड्रेस भी हम आपको बताएंगे कि कहाँ से मिली है। अब फ़िलहाल हम इसको प्रेशर सिस्टम से अलग करेंगे और इसका जो प्रेशर सिस्टम है ये दूसरी butterfly Valve में जोड़ देंगे। तो यहाँ से हमें सिर्फ दो बोल्ट इसमें खोलने होते हैं और इसको यहाँ से अलग कर लिया जाता है।
तो और उसको हम चलाकर भी दिखाएंगे कि इसका प्रोग्राम कैसा रहता है। ये दो पाइप जो आए हुए हैं ये एयर के प्रेशर के हैं, तो इसमें रिवर्स फॉरवर्ड भी आप कह सकते हैं और उल्टा सीधा भी और ओपन क्लोज भी कह सकते हैं, क्योंकि गेट को खोलना और बंद करना ये दो काम इसमें रहते हैं। तो एक पाइप से प्रेशर जो जाता है वो गेट को खोलता है और दूसरा पाइप का प्रेशर जो है वो गेट को बंद करता है। तो इसको यहाँ से घुमाता है ये इसका सिस्टम, तब जाके इसका गेट खुलता है। तो सी आर पी छः सौ मॉडल नंबर का ये के वाई बी कॉन्वेट का प्लांट है हमारे पास में, और इसका butterfly का सीरियल नंबर यहाँ पे कुछ ये इस तरह का लिखा हुआ है। तो हमने ये परचेज करके मंगाई है, यहाँ पे ये बिल्कुल सेम नंबर की है बिल्कुल, क्योंकि के वाई बी के स्टोर से ही मंगाई है। तो दोस्तों वैसे के वाई बी का स्टोर से नहीं मिली है ये। अब इस के वाई बी प्लांट का सारा सामान इन्फिनिट्यूड के नाम से एक कंपनी है उसके स्टोर पर मिलता है, तो इन्फिनिट्यूड से हमने ये परचेज किया है। तो लगभग सोलह हज़ार रुपये का खर्चा इसमें आया है इसको लेने में। तो इस तरह से आप देख सकते हैं सेम मटेरियल है, बिल्कुल एकदम ओरिजिनल पार्ट है। तो इसको हम चेंज करेंगे और उसके बाद में रिपेयरिंग का सोचेंगे उसकी कि क्या होना है, क्योंकि जब तक काम हम नहीं रोक सकते हैं तो अभी हम बिल्कुल एकदम काम चलता रहेगा अपना और उसको बाद में हम रिपेयर करेंगे। तो दोस्तों अब इसको यहाँ पे हम लगाने का काम शुरू करेंगे। हमने आपको दिखा दिया कि किस तरह की ये है और कहाँ से हमें मिली है। तो अब इसमें ये प्रेशर सिस्टम हम इसमें लगा लेंगे और इसको पहले फिट करने से पहले, वहाँ पर फिट करने से पहले जहाँ पे ये लगी रहती है, इसको हम चला कर देखेंगे कि क्या ये सही फिट हुई है। तो अगर ये सही काम करेगी, गेट को ओपन क्लोज सही करेगी, तो समझो ये सही फिट हुई है, क्योंकि इसकी एडजस्टिंग अगर थोड़ी सी गलत होती है तो गेट थोड़ा सा खुला रहेगा। तो इसको बिल्कुल एकदम जहाँ से बिल्कुल इसकी एडजस्टिंग सही हो तो वहाँ पे हम इसको फिट करेंगे, क्योंकि थोड़ा उल्टा या सीधा का इसमें हो जाता है कि इधर से लगानी है या उधर से लगानी है, उसमें थोड़ा सा एरर आ जाता है। तो जिस तरफ से बिल्कुल एकदम जीरो जीरो फिट हो जाए और गेट बिल्कुल एकदम बंद रहे, वहाँ पे हम इसको फिट करेंगे। तो इस तरह से अब हम इसको आपको चला कर दिखाते हैं। तो फिट ये हो गई है, सिर्फ दो बोल्ट इसमें लगाने होते हैं और एयर के पाइप हम लगा देते हैं। ये एयर के पाइप है, इसमें एक इसको गेट को खोलता है और एक गेट को बंद करता है। तो इस तरह का प्रोग्राम इसमें रहता है और ये पानी को छोड़ने के लिए यूज़ की जाती है, क्योंकि टैंक में जो इसके पानी भर जाता है तो जब गेट खुलता है तो सारा का सारा पानी मिक्सचर में चला जाता है, जहाँ पे कंक्रीट ऑलरेडी पड़ी हुई रहती है और पानी वहाँ पे जाके उसको मिक्स कर देता है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं, अब हमने इसके कनेक्शन कर दिया, इस तरह से गेट खुलता है ये और इस तरह से फिर ये वापस बंद हो जाता है और ये पानी को रोक देता है। तो टैंक जब खाली हो जाता है तो ये यहाँ पे बंद कर देता है और जब भर जाता है और ज़रूरत होती है मिक्सर में पानी डालने की तो ये गेट खुल जाता है। तो इस तरह से पैनल से प्रोग्राम इसको मिलता है। तो अब हम इसको फिट करेंगे उसमें, तो जहाँ से हमने पुराने वाली खोली है वहाँ इसको सिंपली फिट कर देंगे। इसमें ये स्प्रिंग टाइप एक होज रहता है, उसको नीचे प्रेस करेंगे तो ये आसानी से वहाँ पे आ जाती है और लगाने में इसको ज़्यादा दिक्कत ऐसी कुछ होती नहीं है।
अब इसका लाने का प्रोसेस हम आपको बताते हैं। ये butterfly वाल इन्फिनिट्यूड के स्टोर से हम लाए हैं, तो इन्फिनिट्यूड के नाम से अब उनका स्टोर है, केवाईबी का अपना स्टोर नहीं है। तो मोती नगर मेट्रो स्टेशन के पास से जब आप जखीरा फ्लाईओवर की तरफ चलोगे तो वहाँ पे आपको एक्वेरियस जो कंपनी है जो कंक्रीट पंप वगैरह बनाती है, तो उसके जस्ट पास में ही इन्फिनिट्यूड का आपको स्टोर मिल जाएगा और ये वहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो इस तरह से आपने इसका ये प्रोग्राम ओपन क्लोज होने का देखा है कि किस तरह से ये काम करती है, और उम्मीद है कि ये आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। अगर समझ में नहीं आया है कुछ तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो दोस्तों हमारी ये कोशिश रहती है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी दी जाए, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। धन्यवाद।